हाई फूडीज आप सभी का स्वागत हैं मेरे साथ टेस्टी रेस्पी बनाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट रेसिपी वीडियो के लिए लाइकन को प्रेस करें वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और कोई सुझाओ और तो कमेंट करना ना आएंगे ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता और बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली है तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए मैंने दो पैकेट एक्टू पॉपकरन का यूज किया है आप चाहे तो नॉर्मल कॉर्ण का भी यूज कर सकते हैं और मैंने एक मैं लो फ्लैम में मैंगी मसाला डालेंगे और फट अफट चलाएंगे ताकि मसाले जलेना अब अब अपने सारे कॉर्ण को मसाले में डाल देंगे धियान रखिएगा आपका फ्लेम लोही होना चाहिए अब लिटस को डग देंगे थोड़ी देर बाद गरम होते ही एक-एक दाने फूटने लगेंगे ये देखिए फूटने लगें ध्यान रखिएगा कि आप इसे फूटते वक्त कभी गल्दी से भी मत खोलिएगा अधर वाइस आप जल सकते हैं मेरे सारे दाने अच्छे से फूट रहे हैं मेरे सारे पॉपकॉर्ण बन चुके हैं अब हम भी रटा कर देखते हैं वाउ मेरे पॉपकॉर्ण रेडी है इसे ठंडा करके सर्फ कर सकते हैं ठंडा हो गया है मेरा पॉपकॉर्ण अब हम अपने पॉपकॉर्ण को खाने के लिए दम तयार है और मेरे हर एक पॉपकॉर्ण में मैगी के मसाले भी दिख रहे हैं आप चाहे तो थोड़ा उपर से भी छिड़क सकते हैं तो दोस्तों आज की हमारी टेस्टी रेसिपी बन के तयार है ऐसे ही मज़ेदा रेसिपी के लिए हमारे साथ बने रहे थैंक्स पर वाचिंग